ଗୋଟିଏ କଥାରେ पूरा विश्वास ଅଛି, ଯେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ भारत को देखिले, भारत को अगर प्रभु जी हम अगर मार्क करते हैं कि एक बेंचमार्क मार्क करते हैं, भारत में कई प्रकार की अर्थनीति, समाज व्यवस्था, समाज चरित्र है। मैं Odisha को उसकी एक बड़ा बेंचमार्क मानता हूं। भारत की कई हिस्सा आगे जा चुका है, कई हिस्सा और पीछे हैं, Odisha बीचों बीच है। जब तक ये सारा विषय Odisha में इमर्ज करेगा तब जाके एक ऑल india बेंचमार्किंग होगा, ऑल india स्टैंडर्डाइजेशन होगा। इसलिए Odisha की बिना भारत की growth story अधूरा है। और इस बार तो आपने लिखा है my country माई कहानी, तो दुनिया एक कहानी है। कौन सी व्यक्ति अच्छा स्टोरी बता पाता है उसी की स्टोरी चल पड़ता है। किसी ने स्टोरी लिखा कि महा मगध सम्राट अशोका यहाँ आए थे, Odisha में एक लड़ाई हुई थी, कलिंग युद्ध हुई थी। कलिंग युद्ध में उस समय में कोई राजा यहाँ नहीं थे, यहाँ एक कलेक्टिव लीडरशिप था। यानी मैं मानता हूँ कि अगर आज कोई पब्लिक पॉलिसी की, कोई पॉलिटिकल साइंस की स्टूडेंट रहता, अध्ययन करेगा तो डेमोक्रेसी उसको दिखता था। तो यहाँ डेमोक्रेसी था, वहाँ एक राजा आए, यहाँ लड़ाई हुई और ये कहा गया, स्टोरी में ये कहा गया कि हम लोग, हमारे यहाँ दया नदी है, उसकी अभी वहाँ जो बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री बनी है, मोन्यूमेंट बनी है, उसकी अभी पचास साल पूरी हुई। उसके पास जो नदी है वो नदी लाल हो गया। इतना लड़ाई हुई, एक लाख लोग बलिदान दिए, लेकिन हम पराजित नहीं हुए। ये एक स्टोरी है। और यही अशोका चंडाशोक से धर्माशोक में परिवर्तित हुए, यहीं से बुद्धिस्ट कोई मंक को मिले और यहीं से उनकी बेटा बेटियों को वो श्रीलंका भेजे और साउथ ईस्ट एशिया में बुद्धिज्म यहीं से पहुंचा। मैं उस स्टोरी ही मानता हूं, मैं दूसरा स्टोरी का विश्वासी हूं। मैं हारा नहीं था, मैंने उनको हरवाया, यानी मेरे जाति, मेरे भाषा, मेरे उड़िया लोग उनको हरवाए, उनको थका दिए। कितनी तुम्हारी बाजू में ताकत है, पूरा खत्म करो, हम हार सरेंडर नहीं करेंगे, हम नहीं मानेंगे। तब हमारे पास कोई स्टोरी लिखने वाला नहीं था, तो हमारी स्टोरी चली नहीं। मैं दूसरी बात कहता हूं, अभी मैं कल मेरे गृह जिला में गया था परसों, वहां एक अद्वितीयवाद की एक तत्व है, शून्य को ब्रह्मांड मानने वाले और ब्रह्मांड की सृष्टि मानने वाला एक थ्योरी है। महिमा गोसाई करके एक संत होते हैं, उनकी अनुयायी संत भीमभोई होते हैं। उन्होंने एक पोइट्री लिखा था, तत्कालीन सामाजिक जीवन की, की चित्रित करते हुए उन्होंने लिखा कि प्राणिंक आरत दुख अप्रमित देखू देखू केबा सहु, यानी इतने सारे दुनिया के कष्ट को मैं सहूं कैसे, मैं नहीं सह पाता हूं।
Let my life go to hell, मैं नर्क में जाऊं, ମୋ ଜୀବନ ପଛେ ନର୍କେ ପଡ଼ିଥାଉ, ଜଗତ ଉଦ୍ଧାର ହଉ। अगर कोई वेस्टर्न फिलोसोफर उसको दिखता, कहते हैं कार्ल मार्क्स की पहले ही तो सही है, हमारे वहां स्टोरी लिखी नहीं गई, वो बनी नहीं बात। लेकिन विचार कभी अटकती नहीं है, विचार कभी अटकती नहीं है। मैंने उन संतों को मिला कि महाराज ये जो हमारी उस भीमो भोई जी की वाणी यू एन में प्रभु जी लिखा गया है, ये जो उक्ति है उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करके let my life go to hell, this universe should come up, ये विषय यू एन में लिखा गया है। ना उस समय की भारत सरकार, ना उस समय की राज्य सरकार, ना वो संत महात्मा के अनुयायी लोग इतने प्रभावशाली थे कि उन्होंने यू एन तक उसको पहुंचाया। विचार था, यही Odisha है, यही Odisha की रीडिंग हैबिट की आउटकम है।